आज हम आपको कुछ ऐसी मशीन के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें विदेशों में काफ़े इस्तुमाल क्या जाता है और बहुत जल्द ही ये मशीन इंडिया में भी आ सकती है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर एक पर है आई राइड हड अगर आपको बाइक राइड का शौक है तो ये डिवाइस आप ही के लिए बनाया गया है जो आपके नॉर्मल हेलमेट को एक स्मार्ट हेलमेट में बदल देगा इसमें आपको कई सारे फ्यूचर मिल जाएंगी जैसे की जीपियस, साउंड सिस्टम, कॉल सिस्टम और सभी इंफोमेशन को देखने के लिए एक डिस्पले जो आपकी राइड को काफी मज़िदार बना देगी नमबर दो पर है क्लाब लिफ्टर ये मशीन बाहर के देशों में रोड बनाने के काम आती है इसकी मदद से बड़े बड़े टाइल्स को बड़ी ही आसानी से उठा कर एक सगह से दूसरी जगह सीरियल में रखा जा सकता है और जिस काम को करने में मज़दूरों को काफी समय लगता है ये मशीन उस काम को कुछ ही घंटों में कर देती है अगर आपके घरों में पालतू जानवर है जिसे आप ठीक से नहीं नहला पाते तो इस फवारे की मदद से आप अपने पालतू जानवर को बड़ी आसानी से साफ कर सकते हैं ताकि उससे फैनने वाली गंदगी से खुद को बचाया जा सके क्योंकि जानवरों की शरीर पर बहुत सारे की टाणू होते हैं जिने ठीक से साफ ना किया जाए तो वो आपको बीमार भी कर सकते हैं नमबर चार पर है Q2S बोर्ड ये एक आधूनिक नाव है जो पानी के सफर को और भी ज़्यादा मज़िदार बना देगी जिसमें एक समय पर सिर्फ दो ही लोग बैठ सकते हैं इसमें सभी एडवांस फीचर दिये गए हैं जो इसे नॉर्मल बोर्ड से काफी एडवांस बनाते हैं जिसका सफर आपके लिए बेहद ही यादगार रहेगा नमबर पांच पर है जायरिस्कॉपिक ट्रांस्पोर्ट आने वाले समय में लोगों के ट्रांस्पोर्टेशन को आसान बनाने के लिए इस वहिकल को काम में लिया जाएगा जिसमें एक समय पर कई सारे लोग सफर कर सकते हैं जो आपको ट्राफिक से भी बचाएगा क्योंकि इसमें बेहद ही एडवांस टेकनोलोजी का इस्तमाल किया गया है जिससे ये आपको ट्राफिक से बचा लेगा तो ये थे स्मार्ट फीचर्स डिवाइस आपको इन में से कौन सा पसंद आया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चादस ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले